नमस्ते, मैं हूं सचिन गोयल और आपका स्वागत करता हूं हमारे channel Jaipur the pink city पर। मैं एक नेचुरोपैथी स्कॉलर हूं। दोस्तों, पिछले दो तीन साल में आपने गिलोय का नाम बहुत सुना होगा। खास तौर पर डेंगू और चिकनगुनिया ठीक करने में गिलोय हर किसी की जुबान पर आ गया है। ऐसा इसलिए है क्योंकि ये शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता यानी इम्यूनिटी बढ़ाती है। तो आइए जानते हैं हेल्थ के लिए गिलोय के कई और फायदे। कैंसर के लिए गिलोय का यूज कैंसर के इलाज में होने वाली कीमोथेरेपी और रेडियोथेरेपी के बुरे प्रभावों को कम करके इम्यूनिटी बढ़ाता है। गिलोय के 50 मिलीलीटर रस को सुबह शाम भूखे पेट पीने से पाचन क्रिया यानी डाइजेशन में गड़बड़ी, व्हाइट और रेड ब्लड सेल्स बनने में कमी की शिकायत दूर होती है। इसके कारण कैंसर तेजी से ठीक होने लगता है। मधुमेह यानी डायबिटीज के लिए ब्लड शुगर लेवल को सामान्य रखने में गिलोय का तना, पत्तियां और जड़ हेल्पफुल हैं। ऐसे में गिलोय के पत्तों का आधा चम्मच पाउडर एक गिलास पानी के साथ लेना चाहिए या फिर गिलोय की पत्तियों का 250 मिलीलीटर रस रोजाना पी सकते हैं। इससे 15-20 दिनों में ही डायबिटीज कंट्रोल में आ जाती है और इसके साथ साथ ही डायबिटीज के कारण होने वाली दूसरी परेशानियां भी खत्म होती हैं। arthritis के लिए arthritis के लिए एक छोटा टुकड़ा गिलोय बूटी के साथ एक छोटा टुकड़ा अदरक को कूटकर एक कप पानी में उबालकर चाय की तरह रोजाना सुबह पीने से arthritis का दर्द खत्म होता है। arthritis के लिए ही गिलोय के पत्तों को तवे पर हल्का गर्म करके तिल्ली का तेल लगाकर दर्द वाली जगह पर भी बांध सकते हैं। इसे 20 मिनट तक बांधना चाहिए। इससे arthritis के दर्द में तुरंत आराम मिलता है। इस प्रयोग को आप रोजाना कर सकते हैं। हड्डी टूटने पर अगर आपको फ्रैक्चर हो गया है तो प्लास्टर के अलावा गिलोय वटी गोली दो हफ्ते तक लगातार रोजाना दिन में एक बार लेनी चाहिए। इससे टूटी हुई हड्डी जल्दी जुड़ जाती है और अच्छी मजबूती से जुड़ती है। सोरायसिस सोरायसिस में गिलोय के पत्ते को पानी के साथ पीसकर गाढ़ा लेप बना लीजिए। इसे सोरायसिस अफेक्टेड एरिया पर लगाना चाहिए और सूखने तक छोड़ देना चाहिए। और चाहें तो आप रुई लगाकर पट्टी भी बांध सकते हैं। फिर दो तीन घंटे बाद इसको धो लेना चाहिए। इसे रोजाना करने से सोरायसिस में तेजी से फायदा मिलने लगता है। वायरल इन्फेक्शन वायरल इन्फेक्शन में लीवर का वर्क प्रोसेस बिगड़ जाता है, जिससे भूख कम लगने या पेट में भारीपन की दिक्कत होती है। तो इसमें गिलोय बेल और तुलसी के पत्तों का काढ़ा बनाकर पीना बेहद फायदेमंद रहता है। इसके लिए आप ऐसा कीजिए कि 250 मिलीलीटर पानी में गिलोय के दो पत्ते और तुलसी के पाँच छह पत्ते डालकर पानी आधा रहने तक उबाल लीजिए। फिर इस काढ़े को छान लीजिए।
इसे रोजाना दिन में एक बार किसी भी समय पीना चाहिए। ये लीवर और डाइजेशन के लिए अमृत है। इसे पीते ही एक दो दिनों में ही पेट का भारीपन ठीक होने लगता है, भूख बढ़ने लगती है और डाइजेशन और लीवर का काम ठीक से होने लग जाता है। इससे वायरल इन्फेक्शन तेजी से ठीक हो जाता है। दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया होगा और आप इस वीडियो को अपने फेसबुक पर भी शेयर करेंगे ताकि आपकी हेल्प से आपके दोस्तों की भी कई हेल्थ प्रॉब्लम्स आसानी से सॉल्व हो सकें। दोस्तों, नीचे डिस्क्रिप्शन में बहुत सारी बीमारियों के सरल घरेलू इलाज देखने के लिए लिंक्स दिए गए हैं, उन्हें क्लिक कीजिए और उनसे लाभ उठाइए। इसके अलावा आप भी किसी बीमारी का घरेलू इलाज जानने के लिए हमें इस वीडियो के कमेंट्स में लिख सकते हैं, हम उसे आप तक ज़रूर लाएंगे। ऐसे ही यूजफुल और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखते रहने के लिए आज ही हमारे channel Jaipur the pink city को फ्री सब्सक्राइब कीजिए।